तो होटल ढूंढने के लिए भी सोर्स लगाना पड़ा यार, पहली बार लाइफ में।
आपको हमें भी नहीं पता क्योंकि हम लोग भी नए हैं यहाँ पे। नहीं नहीं पेपर देने तो नहीं आए हम, तो ऐसे घूमने आए हैं।
gopinath mandir एक हिंदू मंदिर है जो भारत के Uttarakhand राज्य के चमोली जिले के gopeshwar में स्थित है। gopinath mandir gopeshwar ग्राम में है जो अब gopeshwar कस्बे का भाग है। gopinath mandir एक प्राचीन मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है।
टाइम हो रहा जी सात बज के सत्रह मिनट और अभी हैं gopeshwar में। कल आए थे पोखरी, पोखरी से गए बामनाथ, बामनाथ से आए ओ इधर इस रूट से ऐसे करके। बहुत लंबा रूट है, बहुत सक्रिय रोड है। तो रात को पहुँचे gopeshwar साढ़े छः सात बजे। और gopeshwar की हालत ये रही कल कि होटल मिलना मुश्किल हो गया, क्योंकि आज टी ई टी का एग्ज़ाम है। इस चक्कर में बहुत प्रॉब्लम हुआ, तो होटल ढूंढने के लिए भी सोर्स लगाना पड़ा यार, पहली बार लाइफ में, सच में। दूसरी चीज़ क्या थी कि डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर है चमोली का, और पूरे चमोली में चमोली में पूरे gopeshwar में लाइट नहीं थी कल। बता रहे कहीं नीचे फॉल्ट आया, तो मतलब क्या बताएं। और आज सुबह उठे तो एक, एक बुरी खबर और कि वॉशरूम में पानी नहीं है भाई साहब, मुँह हाथ कहाँ से धुले। ये देखो प्रधान जी देखो खड़े हैं यार, तो ये पानी का इंतजार कर रहे हैं, वॉशरूम में पानी नहीं, क्या करें, बड़ा बुरा हाल है। और ये है रूम, ये है हमारे राणा जी, क्या गंद मचा रखी इन्होंने देखो। राणा जी चाय जुई का इंतजाम करो भाई।
तो टाइम हो गया है सात पैंतालीस, छोड़ दिया रूम। ये रहा gopeshwar कॉलेज, सामने बिल्डिंग, हिल टॉप व्यू। टाइम हो गया है सात तिरपन, होटल छोड़ते छोड़ते। तो चलते हैं आज। तो पहले चलेंगे गोपीनाथ, उसके बाद जाएंगे कल्पेश्वर मंदिर। तो गोपीनाथ चलते हैं क्योंकि gopeshwar कई बार आना हुआ पर gopinath mandir आज तक नहीं गए। तो एक बार करते हैं गोपीनाथ भगवान के दर्शन और फिर चलते हैं कल्पेश्वर महादेव, पंच केदार में से एक केदार।
बाइक भी नहीं है अलाउ होंगी तो यार, बाइक अलाउ। तो ये वन वे है, हमें भी नहीं पता कि बाइक अलाउ है नहीं है, बस ले आए क्योंकि लिखा नहीं है वहाँ पे कि बाइक वगैरह कुछ भी अलाउ नहीं है। और यहाँ से पड़ता है शॉर्ट और उधर से पड़ता है लंबा, तो इसलिए gopeshwar मार्केट। और इधर से आप ऊखीमठ और चोपता तुंगनाथ, रुद्रनाथ, सारे ट्रैक इधर से होते हैं। आगे सगर गांव है। अब हम चले जाएंगे यहाँ से लेफ्ट और राइट होके सारे ये फिर ये चला गया मंदिर मार्ग, तो इस पे आगे gopinath mandir है। और अगर बस वगैरह से सफ़र करते हो तो बस यहाँ पे उतारती है। ये है मेन स्टॉपेज, ये है मंदिर मार्ग। दुकानें अभी खुली नहीं है क्योंकि टाइम आठ बज रहा है अभी। और बिल्कुल रोड पे ही मंदिर है। रोड तक गया हूँ, नीचे कभी नहीं गया हूँ मंदिर परिसर में। तो आज मंदिर परिसर में भी जाते हैं। मौसम बारिश का हो रहा, रात पूरी रात भर बारिश थी, तो ये अच्छा भी था कि पूरी रात भर बारिश थी, नहीं तो फिर अभी कम चांसेस रहेंगे बारिश होने के। ऐसा बरसात का मौसम है, बोल नहीं सकते हैं कुछ, बट फिर भी। और अगर ऐसा रहा तो भैया बरसाती ली जाएगी, क्योंकि दो के पास बरसाती है, दो के पास नहीं है, तो दो आदमी लेंगे बरसाती। तो काफ़ी है पैदल यार, मैं तो पैदल पैदल आया था। इधर बाएं हाथ की साइड है। अच्छा ये आया बोर्ड जी, तो ये रहा नीचे मंदिर, ये है मंदिर नीचे। इधर ही कहीं बाइक पार्क करेंगे। जय भोले जय भोले जय भोले। ये हो गया गाड़ी लॉक।
जी आई सी जाने का वो तो इधर ही से जाना पड़ेगा आपको, हमें भी नहीं पता क्योंकि हम लोग भी नए हैं यहाँ पे। नहीं नहीं पेपर देने तो नहीं आए हम, तो ऐसे घूमने आए हैं जी। ये है मंदिर गोपीनाथ,
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा
ये है gopinath mandir जो कि gopeshwar में स्थित है।
वसन्तं हृदयवृन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
यह है प्रांगण का व्यू।
दंतकथा है कि जब भगवान शिव ने कामदेव को मारने के लिए अपना त्रिशूल फेंका तो वह यहाँ गड़ गया। त्रिशूल की धातु अभी भी सही स्थिति में है जिस पर मौसम प्रभावहीन है और यह एक आश्चर्य है। यह माना जाता है कि शारीरिक बल से इस त्रिशूल को हिलाया भी नहीं जा सकता, जबकि यदि कोई सच्चा भक्त इसे छू भी ले तो इसमें कंपन होने लगता है।
कृपया त्रिशूल को न हिलाएं। यह टोटल प्रांगण। गोपीनाथ के दर्शन हो गए कंप्लीट। ये रहा रुद्रनाथ gopinath mandir. और रुद्रनाथ की डोली शीतकालीन समय पे जब कपाट बंद रहते हैं तो गोपीनाथ में ही रुद्रनाथ भगवान की पूजा अर्चना होती है। और ये मंदिर स्थित है gopeshwar में, और gopeshwar स्थित है चमोली डिस्ट्रिक्ट में, और चमोली डिस्ट्रिक्ट स्थित है Uttarakhand में। तो ये सारी चीज़ें। और अभी जाएंगे हम लोग कल्पेश्वर। अभी gopeshwar से दस किलोमीटर है चमोली, और चमोली से अगर राइट लेते हैं तो पैंतीस किलोमीटर कर्णप्रयाग है, और अगर चमोली से लेफ़्ट लेते हैं तो पचास किलोमीटर जोशीमठ है। तो हमें जोशीमठ से दस किलोमीटर पहले हेलंग घाटी है, वहाँ से कटना होगा अपना बाएं हाथ को। लगभग तीन चार किलोमीटर का सफ़र रहेगा। और gopeshwar की सबसे अच्छी बात क्या है कि यहाँ पे दोनों साइड की कनेक्टिविटी है। एक तो देहरादून से डायरेक्ट रोडवेज आती है, और दूसरा कुमाऊं रीजन से भी यहाँ पे डायरेक्ट रोडवेज आती हैं। तो कुमाऊं रीजन से भी कनेक्टिविटी है। अक्सर क्या होता है Garhwal रीजन में जो जितने भी जितने भी छोटे कस्बे हैं या शहर हैं उनकी कनेक्टिविटी क्या है, सिंगल है। अगर आपकी कुमाऊं से तो कुमाऊं से है, कुमाऊँ से कनेक्टिविटी कम है, तो इसका सबसे प्लस पॉइंट है कि इधर कुमाऊँ से कनेक्टिविटी भी है। और यहाँ से हम लोग फिर से हो जाएंगे, जो रूट हमने आने का था वन वे था उसी पे जा रहे हैं। ये यहाँ का लोकल बस स्टॉप और टैक्सी स्टॉप है ये। और ये चले हम, आ जा, ये चले हम वापस।